देखिए, अगर आपने भी दसवीं पास कर लिया है और आपको जो है इंटर में एडमिशन लेना है, जैसे कि मान लीजिए आप किसी भी स्टेट से हैं या फिर ICSE board, CBSE board से आपने पास आउट किया हुआ है और आप जो है बिहार बोर्ड के द्वारा इंटर में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है कम्प्लीटली यहाँ पे भरना जो है शुरू हो गया है। क्योंकि इससे पहले आप सभी जानते हैं कि इस पोर्टल में जो है काफ़ी यहाँ पे ख़राबी थी, सही से फॉर्म फिल नहीं हो रहा था और साथ ही साथ अभी जो है इसका जो फॉर्म फिल करने का इंटरफेस है उसको भी कम्प्लीटली यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। तो अब आप फॉर्म फिल करेंगे तो इसी प्रोसेस के माध्यम से फॉर्म को फिल करेंगे। तो इस वीडियो के अंदर एक नया फॉर्म फिल करके दिखाएंगे जिसके माध्यम से आपको पता चलेगा कि नए सिरे से जो है किस तरह से आपको फॉर्म को फिल करना है। तो वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आपको easy to net dot com पर आना है। यहाँ पे आपको लिंक मिल जाता है बिहार बोर्ड इंटर एडमिशन, इस पर आपको क्लिक करना है और इसमें जो है सभी जानकारी आपको बता दी गई है, तो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको अप्लाई ऑनलाइन का लिंक मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो OFS का जो ऑफिशियल पोर्टल है यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको क्या करना है कि टिक कर देना है और उसके बाद click here to fill your application form के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे सबसे पहले आपने मैट्रिक कौन से बोर्ड से पास किया हुआ है वो आपको बताना है। अगर आपने ICSE board, CBSE board से पास किया है, फिर किसी अलग भी बोर्ड से पास किया हुआ है, तो आप जो है बिहार बोर्ड में इंटर में एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपने कब पास किया हुआ है, एग्ज़ाम का आपका जो है कंपार्टमेंटल से पास किया है या फिर एनुअल से पास किया हुआ है। एनुअल का मतलब होता है कि आपने एक बार में एग्ज़ाम पास कर लिया है तो एनुअल होता है, और अगर आपने एग्ज़ाम देते समय एक से दो विषय में आप फेल हो गए हैं तो कंपार्टमेंटल से आपने एग्ज़ाम दिया होगा तो उसको आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रोल कोड, रोल नंबर डालेंगे। कहीं भी आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि उनका जो डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आ जाता है जो भी उनके एडमिशन कराते समय उन्होंने दिया हुआ है। उसके बाद उनका नाम क्या है, ठीक है, फादर का नेम क्या है और मदर का नेम क्या है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिल आउट हो जा रहा है। यहाँ पे देखेंगे कि आपको जो है फ़ोटो अपलोड करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, बाद में आपको फ़ोटो अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। यहाँ पे टोटल मार्क्स कितना है और कितना मार्क्स उनको मिला हुआ है ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो स्कूल का नेम है, ठीक है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप स्कूल का एड्रेस यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है, कि स्कूल का एड्रेस कहाँ है। उसके बाद स्कूल कौन से ज़िला के अंदर है आपको बता देना है, कब आपने ज्वाइनिंग किया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कब आप छोड़े थे। अगर आपने कस्तूरबा गांधी में रहकर मैट्रिक पास किया हुआ है तो यस करेंगे, नहीं किया है तो नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना जेंडर बताना है कि आप मेल हैं कि फीमेल हैं। उसके बाद यहाँ पे मदर टंग आपको बताना है कि आपका मातृभाषा क्या है। उसके बाद आपका जो नागरिकता है बताएंगे कि नेशनलिटी क्या है। उसके बाद आपका धर्म क्या है वो आपको बता देना है। अगर आपको ब्लड ग्रुप पता है तो ये दे सकते हैं, नहीं है तो आप इसको छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे देखेंगे कि अपना जो करस्पोंडेंस एड्रेस है वो आपको यहाँ पे देना होगा, जैसे कि आपका स्टेट क्या है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, इस तरह से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपका जो ब्लॉक होता है वो आपको बता देना है। पूरा यहाँ पे अपना जो है एड्रेस लिख देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड आपको टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी देना है, दोनों पे ओटीपी जाता है, ध्यान रखिएगा। और भविष्य में किसी प्रकार का कोई भी काम करना होगा तो इसी मोबाइल और ईमेल आईडी से आप करेंगे। उसके बाद टेलीफोन नंबर तो आपके पास नहीं होगा तो छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर है तो दे सकते हैं। अगर इन केस आपके पास आधार नंबर नहीं है तो आप यहाँ पे टिक कर देंगे तो आधार नंबर आपको नहीं देना पड़ेगा। आपको जो है अपना वर्ग बताना है कि आप जो है कौन से वर्ग से आते हैं। उसके बाद अगर आप दिव्यांग है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। ई डब्ल्यू एस से आते हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। अब यहाँ पे जो है कम से कम आपको जो है दस कॉलेज का विकल्प देना है और अधिकतम जो है बीस कॉलेज का आप यहाँ पे विकल्प दे सकते हैं जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे कॉलेज का जो है नाम आपको सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है आप एडमिशन लेना चाहते हैं उस डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कॉलेज का नाम जो है आपको सिलेक्ट करना होगा कि आपको जो है कौन से कॉलेज में एडमिशन चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपने इच्छा अनुसार जो भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना जो है संकाय बताएंगे कि आप जो है आर्ट्स से एडमिशन लेना चाहते हैं कि साइंस से लेना चाहते हैं, तो जो भी आप सेलेक्ट करेंगे इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक बार यस कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप जो है दूसरे कॉलेज का चुनाव करेंगे, जो भी कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, तो इस तरह से यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और एड पर क्लिक करेंगे तो दूसरा कॉलेज भी यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अगर आप किसी अलग भी डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, बट सेम ही डिस्ट्रिक्ट में लेना चाहते हैं तो आपको बार बार सेलेक्ट करने का ऑप्शन चुनने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप अपने अनुसार यहाँ पे जो है एडमिशन के लिए यहाँ पे जो है कॉलेज को चुन सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे दस कॉलेज का चुनाव कर लिया है। अब यहाँ पे आपको नो करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे टिक करना है और टिक करने के बाद आवेदन शुल्क साढ़े तीन सौ रुपये जमा करने हेतु कृपया यहाँ पे क्लिक करके ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके सामने जो है आपका जो एप्लीकेशन नंबर है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और आपके नंबर पे मैसेज भी आ जा रहा है आसानी से, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एक बार जो है इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। के बाद यहाँ पे आपको जो है क्लोज के ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे ही क्लोज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अब जो है ओटीपी मांगेगा। तो ओटीपी बेसिकली आपके मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया गया है, बहुत ही आसानी से ओटीपी चल जा रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो जो भी आपको ओटीपी प्राप्त हुआ है उसको आप यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। और यहाँ पे डालने के बाद आपको जो है validate OTP one time password के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका जो सीएफए है वो जनरेट हो जाएगा और आपको जो है यूज़र आईडी पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर रिसीव हो जाएगा। अब यहाँ पे लॉगिन के ऑप्शन पे जाना है, ठीक है। और यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अपना यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर और जो भी पासवर्ड आपको मिला हुआ है उसको डालकर यहाँ पे लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इन केस अगर आपको पासवर्ड नहीं मिलता है तो फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करके अप्लीकेशन नंबर, मोबाइल नंबर डालेंगे तो आपका जो पासवर्ड है यहीं पे शो कर देगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है। तो चलिए फटाफट हम लॉगिन कर लेते हैं। यहीं लॉगिन कर लेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, जहाँ पे आपका कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो देखने को मिल जाएगा। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है उसमें किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुआ है, जैसे कि जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उस तरह से है कि नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार मिला लीजिएगा, अगर ठीक है तो कोई बात नहीं है। नीचे आएंगे तो सभी जानकारी आपको देखने को मिलेगा, तो आप एक बार इसको चेकआउट कर लेना। और यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर डेट ऑफ बर्थ आपका चेंज हो गया है ऑटोमेटिकली तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसको यहाँ से एडिट करके यानी कि अपडेट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे किसी प्रकार का कोई भी मतलब, अ, दिक्कत है तो, और नहीं है तो आपको जो है अपडेट यहाँ पे कर देना है सेम वही डेट ऑफ बर्थ को, ठीक है। अगर आपका ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज हो जा रहा है तो उस कंडीशन में काम करना है, ठीक है। अब अब अपनी टोटल जो जानकारी है यहाँ पे चेकआउट कर लेंगे। किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम होगा तो यहाँ पे देख लेंगे, केवल आप डेट ऑफ बर्थ में ही एडिट कर पाएंगे। अब यहाँ पे आपको जो है अपलोड फ़ोटो के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से जो भी अपना फ़ोटो है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। फ़ोटो को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे अपलोड स्टूडेंट फ़ोटो के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो स्टूडेंट का जो फ़ोटो है यहाँ पे आ जाएगा अपलोड होके, देखिए यहाँ पे अपलोड हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो है अपना जो कॉलेज है उसको देखना है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपने जो है कौन-कौन से कॉलेज यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है। आप इसको चाहें तो यहाँ पे एडिट भी कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी कॉलेज सेलेक्ट किया हुआ है उसको आप डिलीट करना चाहते हैं और एड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से देख लेंगे, अगर चेंज करना होगा तो करिएगा, नहीं तो इसको इस तरह से छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पे आपको जो है कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो आपका जो कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म है इस तरह से शो कर देगा, जहाँ पे सारा जानकारी आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि आपका डेट ऑफ बर्थ एक बार चेकआउट कर लीजिएगा कि सही है कि नहीं है। फ़ोटो भी यहाँ पे देख लीजिएगा, जो आपने फ़ोटो अपलोड किया है वो फ़ोटो है कि नहीं है। उसके बाद पूरी जानकारी आपको देखना है। आप चाहें तो इसको प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन प्रिंट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। सबसे पहले जो है साढ़े तीन सौ रुपये का आपको पेमेंट करना होगा, तब जाकर जो है एप्लीकेशन यहाँ पे वैध होगा। तो पेमेंट करने के लिए आपको जो है पेमेंट इन्फॉर्मेशन के ऑप्शन पे जाना है।
तो यहाँ पे आपके सामने जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, पूरा डिटेल्स यहाँ पे खुल के आएगा। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है तो आपको जो है एक्सिस बैंक इजी पे का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। इस पर आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आवेदन शुल्क साढ़े तीन सौ रुपया भुगतान करे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक्सिस बैंक का जो इजी पे है, पेमेंट प्रोवाइडर के जो पोर्टल है वहाँ पर रीडायरेक्ट कर दिया गया है। यहाँ पे आपको ठीक करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो इंटरनेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं, अगर आपके पास कार्ड है तो कार्ड बैंक कार्ड से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कार्ड ही सिलेक्ट करूँगा क्योंकि कार्ड से ईजिली पेमेंट हो जाएगा। यहाँ पर रेजर पे के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, जहाँ पे अपना जो भी कार्ड नंबर है, कार्ड होल्डर नेम है, एक्सपायरी और सीजीबी है, उसको यहाँ पे डालेंगे और पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही पे के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो है साढ़े तीन सौ रुपये का पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा। कंटिन्यू के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो आपका जो पेमेंट है यहाँ पे प्रोसीड हो रहा है। अब यहाँ पे ओटीपी गया होगा, ओटीपी को डालेंगे और पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखेंगे कि आपका जो पेमेंट है हो रहा है, लोडिंग कर रहा है। इस तरह से आपका जो पेमेंट है यहाँ पे सक्सेस हो जाएगा। आप इसको चाहें तो यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। का हिस्ट्री जो है एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हमारा जो पेमेंट है यहाँ पे सक्सेस हो गया है, ठीक है। तो इसका प्रिंट आप यहाँ से भी स्लिप कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको जो है कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म पे आना है और अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको यहाँ से प्रिंट आउट कर लेना है, ठीक है। यहाँ से डाउनलोड या फिर आप प्रिंट इसको कर लेंगे, क्योंकि कभी भी आपका जब भी इंटीमेशन लेटर जारी होगा तो इसका जो है काम लगेगा, ठीक है। तो यहाँ से इसको प्रिंट आउट कर सकते हैं। आपका जो है सारा काम कंप्लीट हो गया। अब आपको वेट करना है, ठीक है। इंटीमेशन लेटर जारी होगा तो उस समय आप जो है अपना इंटीमेशन लेटर डाउनलोड करेंगे लॉगिन करके, और यूजर आईडी पासवर्ड को जो है संभाल कर आपको लिख कर रख लेना है, ठीक है।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है कम्प्लीटली यहाँ पे जानकारी दे दी है किस तरह से अब इंटर में एडमिशन आपको लेना है तो OFSS का जो ऑफिशियल पोर्टल है वहाँ पे किस तरह से फॉर्म को आपको फिल करना है। सभी जानकारी ऑलमोस्ट मैंने आपको बता दिया है। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, जहाँ तक मेरी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी।